Hello friends, welcome to my YouTube channel TradewithPride. आज हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीक का जो वीकली एनालिसिस करेंगे नेक्स्ट वीक के लिए, nifty, bank nifty और मिड कैप nifty का Monday एक्सपायरी वो भी देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग लास्ट वीक क्या हम लोग डिस्कस किया था, देखो मैं कभी कभी बताता हूँ, लेकिन आप, आप लोग हमेशा मेरा वीकली एनालिसिस वीडियो देखना, क्योंकि उसमें मैं बहुत अच्छा इनपुट्स देता हूँ जो आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। तो देखना और प्रीवियस जाके भी चेक करो, तब आपको भरोसा होगा, then आप लाइक कंटिन्यू देख सकते हो मेरा वीडियोस वीकली। मैं इसलिए ज़्यादा वीडियो नहीं डालता हूँ, वीकली डालता हूँ। लास्ट वीक क्या डिस्कस किया था कि इसके ऊपर बुलिश होगा, नहीं तो मैं बेयरिश था। लास्ट वीक यहाँ पर क्लोज हुआ था, मैं बेयरिश था, मैं बोला था कि ये जब तक क्रॉस नहीं करेगा मैं बेयरिश हूँ, मुझे लग रहा और फॉल आएगा, लेकिन नहीं आया। देखो मैं बेयरिश था, मेरे एक दो यहाँ पर स्टॉप लॉसेस भी हिट हुए, नो डाउट यहाँ पर एक दो स्टॉप लॉसेस हिट हुए, लेकिन जो मैंने ये मूव पकड़ा ना, ये मूव तो मैंने पूरा अच्छे से पकड़ा। और मैंने आपको एक बात बताया था कि bank nifty मुझे लगता है अच्छा करेगा विजाविज nifty. देखो bank nifty क्या किया, इसको जब तोड़ा, इस कैंडल में अगर तोड़ा तो देखो bank nifty ने ज़्यादा हिकअप्स नहीं दिया, ठीक है। अगर इस यहाँ पर अगर आपने बुलिश पोजीशन बनाया तो एटलीस्ट आपका स्टॉप लॉस तो थोड़ा तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट का यहाँ तक तो रहना ही चाहिए था ना, है ना। और अगर मान लो यहाँ पर एक दो स्टॉप लॉस हिट भी हुआ है, अगर मान लो आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ है, इसमें अगर आपने आपने हिट करवा लिया, मान जो भी है, फिर यहाँ पर जब ब्रेक किया था तब तो आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था, है ना। तो आपको लाइक एक ही स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, लेकिन ये नहीं होना चाहिए था क्योंकि थोड़ा आप डीप रखना चाहिए था जो भी हो। आ, लेकिन आपको मैंने बताया था कि ये आपको bank nifty ज़्यादा अच्छा देगा। और nifty देखो, nifty में हम लोग ने बात किया था कि इसके ऊपर हम लोग को बुलिश होना है, इस कैंडल के ऊपर बुलिश होना है। देखो ये कितना हिकअप्स दिया, देखो यहाँ पर तो ये तो स्टॉप लॉस पक्का गया, then यहाँ पर ये मूव किया, नो डाउट अच्छा मूव किया, हो सकता है bank nifty ज़्यादा मूव किया होगा, लेकिन bank nifty में आपको स्मूथ मूव जो मिला वो मिला। और मैंने कहा था कि bank nifty आपको अच्छा कर सकता है, तो bank nifty अच्छा किया, वो हम लोग ने डिस्कस किया था। और मैंने लाइक जो कल एक्सपायरी था, मतलब थर्सडे के दिन जो एक्सपायरी था, तो उसमें मैंने लाइक उसमें ट्विटर में, मेरा ट्विटर भी फॉलो करना, ट्विटर में मैंने बताया था कि एक ट्रेंडिंग मूव आने वाला है। जो ये वाला मूव था ना, ये वाला मूव मैंने यहाँ पर ही कहीं पर बोला था, लाइक है ना, कि मतलब बहुत पहले, मतलब जस्ट मूव आने से पहले पहले मैंने बोला था कि आधा घंटा एक घंटा पहले बोला था कि एक बहुत बड़ा मूव आने वाला है, एक ट्रेंडिंग मूव आने वाला है और दोनों पार्टिसिपेट करेगा, लाइक nifty bank nifty दोनों पार्टिसिपेट करेगा और ये अच्छा मूव होगा। आप जाके मेरा ट्विटर में चेक कर सकते हो, मैं लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप जाके एक बार चेक कर लेना। और ट्विटर में फॉलो करो क्योंकि मैं वहाँ पर अपडेट्स देते रहता हूँ थोड़ा बहुत, ठीक है। मैं वीडियो तो हमेशा नहीं बनाता, ट्विटर में थोड़ा बहुत इसलिए मैं अपडेट्स देते रहता हूँ। तो चलिए अब ये हम लोग लाइक एनालिसिस पे जाते हैं, पहले bank nifty देखते हैं, वीकली एनालिसिस करते हैं। वीकली में देखो जो ये कैंडल बना ये तो काफ़ी बुलिश है, क्योंकि ये पूरा इसको एनगल्फ कर गया। आप अगर देखोगे पूरा एनगल्फ कर गया, तो इसमें कोई डाउट ही नहीं कि ये बुलिश है, ठीक है। क्योंकि ये जो आया था तो यहाँ पर लग रहा था कि और एक फॉलो थ्रू कैंडल मिलेगा, लेकिन नहीं मिला, ठीक है। लेकिन ये बुलिश है, लेकिन अभी इसमें भी थोड़ा सा ट्विक है, अ, मतलब ये पूरा बुलिश दिख रहा है। तो वीकली में जो हम लोग को लग रहा है कि ये पूरा बुलिश है, कैंडल वाइज सब कुछ वाइज हम लोग को बुलिश दिख रहा है। डेली में देखेंगे, डेली में भी कोई खास कुछ प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, तो ये भी थोड़ा सा बुलिश दिख रहा है। बहुत लोग बोलेंगे कि ये थोड़ा सा लाइक हैंगिंग मैन टाइप का है। अभी इसको जज करना थोड़ा सा मेरे लिए ठीक नहीं है। मैं थोड़ा सा लाइक मार्केट को थोड़ा टाइम देता हूँ, थोड़ा जगह देता हूँ, स्पेस देता हूँ, देन मैं उसको जज करता हूँ, ठीक है। तो इसमें अभी मुझे कुछ यहाँ पर खास दिख नहीं रहा है, बेरिश दिख नहीं रहा है, लेकिन बेरिश हो सकता है, इसके पीछे लाइक बहुत कुछ रीज़न भी है, लेकिन हम लोग उस रीज़न नहीं जाते। हम लोग थोड़ा सा देखते हैं थर्टी मिनट्स में हम लोग कहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं और क्या हम लोग का स्ट्रेटजी रहना चाहिए। देखो, सबसे पहले अगर हम लोग को बुलिश जाना है तो यहाँ पर अगर मान लो कि Monday के दिन यहाँ पर थोड़ा सा साइडवेज रहे या फिर थोड़ा सा ऊपर नीचे होके, मान लो Monday के दिन अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे रह के भी ये ब्रेक करता है, तभी हम लोग यहाँ पर लाइक बुलिश पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। इसके ऊपर नौ में मतलब नौ सौ एट नाइन फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर ऊपर हम लोग एक बार बुलिश के लिए ट्राई कर सकते हैं। लेकिन मुझे ज़्यादा बुलिश भी नहीं दिख रहा है, ये मेरा पर्सनल टेक है। हो सकता है fifty two thousand three hundred four hundred या मैक्सिमम फाइव हंड्रेड तक एक बार खींच ले, ठीक है, खींच ताच के चला जाए नेक्स्ट वीक, ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन हो सकता है मतलब बुलिश हो जाए तो हम लोग उसमें रिस्क नहीं ले सकते, है ना। तो फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर हम लोग लाइक बुलिश के लिए देखेंगे, नेक्स्ट वीक का बात कर रहा हूँ मैं, इसके ऊपर बुलिश के लिए देखेंगे। मैं आपको रेंज बता देता हूँ, फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर बुलिश के लिए देखना है। जो वीकली ट्रेड करता है, मान लो थोड़ा सा पोजिशनल टाइप का दो दिन एक दिन के लिए ट्रेड करता है, उसके लिए मैं बता रहा हूँ। और नॉर्मली इस कैंडल के नीचे होना चाहिए या फिर इस कैंडल के नीचे, लेकिन मैं एक आपको बताता हूँ फाइव हंड्रेड तो फोर हंड्रेड फोर फिफ्टी के नीचे, फोर फिफ्टी के नीचे आपको बेरिश होना है, फोर फिफ्टी पकड़ लो, फोर फिफ्टी के नीचे बेरिश होना है और इसके ऊपर आपको फिफ्टी टू थाउजेंड ये आपको साढ़े पाँच सौ पॉइंट छोड़ना है अगर आपको अच्छे से ट्रेड करना है तो यहाँ पर करना है। और आपको और थोड़ा सा बेरिश होना है टू फिफ्टी के नीचे, या फिर यहाँ इसके नीचे टू हंड्रेड टू फिफ्टी के नीचे आपको और बेरिश होना है, मतलब यहाँ पर थोड़ा सा पोजीशन का ऐड कर सकते हो और इसके नीचे आने से और पोजीशन ऐड कर सकते हो, तो ऐसा आपको करना है, ठीक है। अगर इसके नीचे बेरिश के लिए देखना और इसके नीचे बेरिश होगा ना, थोड़ा सा मामला बिगड़ जाएगा। मैं क्यों बोल रहा हूँ इसमें आपको मैं दिखाता हूँ, इसमें मैं क्यों बोल रहा हूँ मामला बिगड़ जाएगा, और इसमें बहुत सारा रीज़न है। देखो, पहला जो ये वाला लेवल है, ठीक है, ये वाला लेवल यहाँ पर भी टेस्ट हो चुका है, यहाँ पर टेस्ट हो चुका है, यहाँ पर मतलब ये जोन टेस्ट हो चुका है, ठीक है। तो ये जोन पे ये रुकेगा नहीं, ये आ जाएगा। और जो नीचे वाला जोन है ये भी टेस्ट हो चुका है। सबसे मतलब इंपॉर्टेंट है, ये सब जोन टेस्ट हो चुका है, ये भी टेस्ट हो चुका है, ये भी टेस्ट हो चुका है, ये भी टेस्ट हो चुका है। तो बायर अभी इतना ट्राई नहीं करेगा कि इसको लाइक देखो बायर ने एक बार आया ट्राई किया, एक बार आया ट्राई किया, एक बार अभी फिर से आएगा तो ये बायर और ट्राई नहीं करेगा, ये नीचे और स्लाइड होगा। तो नीचे हम लोग कहाँ तक दिख रहा है, देखो नीचे देखो बहुत बड़ा टारगेट मुझे दिख रहा है। और लाइक सबसे मज़े की बात है ये भी लेवल टेस्ट हो चुका है बहुत बार, दो बार तीन बार, ठीक है। तो क्या हो सकता है अभी जो अगर सेलिंग आया ना तो अभी मतलब नीचे लाइक जो सपोर्ट है वो वीक हो चुका है, ठीक है। तो अभी अगर सेलिंग आया ना तो हम लोग को अच्छा खासा सेलिंग मिल सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ अगर नीचे सेलिंग आया तो अच्छा खासा सेलिंग मिल सकता है, कि आप थोड़ा पोजिशनल कर सकते हो। मैं तो अगर आता है तो मैं अक्टूबर महीना का लिए मैं प्लान करूँगा, अक्टूबर महीना का मैं प्लान करूँगा, क्योंकि मुझे अगर इसके नीचे या फिर टू फिफ्टी के इसके नीचे जो भी है टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड इस कैंडल के नीचे अगर आता है, पहले तो यहाँ पर फोर फिफ्टी के अंदर ही मैं एक पोजीशन क्रिएट कर लूँगा। अगर इसके टू फिफ्टी के नीचे और आता है तो मैं और क्रिएट करूँगा, और मेरा टारगेट बहुत बड़ा रहेगा, लाइक ऑलमोस्ट दो हज़ार पॉइंट का मिनिमम रहेगा। मतलब मैं इस इस जोन को एक बार टेस्ट के लिए एटलीस्ट ट्राई करूँगा, मतलब forty nine thousand five hundred तो कितना हो गया डेढ़ हज़ार पॉइंट ऑलमोस्ट लाइक आपका डेढ़ हज़ार से ज़्यादा, मतलब दो हज़ार पॉइंट के आसपास मैं टारगेट के लिए प्लान करूँगा। तो मेरा टारगेट बहुत बड़ा रहेगा, तो इसलिए मैं थोड़ा सा नेक्स्ट महीना के लिए प्लान करूँगा कि इस लाइक इस महीना टाइम ही नहीं रहेगा तो मैं नेक्स्ट महीने के लिए प्लान करूँगा। और इस महीना करने से भी मैं लाइक एग्रेसिव जाऊँगा थोड़ा सा, तो ऐसा मैं मतलब थोड़ा सा लंबा प्लान करना चाहूँगा मैं, क्योंकि इसमें देखो बहुत बार टेस्ट हो चुका है, ये भी टेस्ट हो चुका है, दो तीन बार टेस्ट हो चुका है, तो अभी बायर ट्राई नहीं करेगा, बायर कितना ट्राई करेगा, है ना। तो अभी अगर आता है सेलिंग तो फास्ट आ सकता है, इसलिए मैं बोल रहा था कि थोड़ा सा बाइंग मुझे कम दिख रहा है, क्योंकि नीचे लाइक जो सपोर्ट है वो वीक हो चुका है, मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है तो वीक हो चुका है। तो अभी हम लोग हो सकता है कि बाइंग आए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है बाइंग आए तो हम लोग रिस्क नहीं ले, हम लोग देखो हम लोग ट्रेड करने हैं ना, हम लोग हमेशा ट्रेड करना है, तो हम लोग देखेंगे कि हाँ इसके ऊपर ब्रेक होता है तो एक ट्रेड लेंगे, सौ रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, चार पाँच सौ का टारगेट रखेंगे, वन टू थ्री फोर रखेंगे। मैं इसे भी बाइंग साइड में थोड़ा सा कम रिस्क टू रिवार्ड रखता हूँ, लाइक थोड़ा सा कम रहता है मेरा, और सेलिंग साइड में थोड़ा ज़्यादा रखता हूँ, ये मेरा नॉर्मल स्टैंड रहता है हमेशा। तो ये हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग इंट्राडे में देखते हैं, इंट्राडे में क्या कर सकते हैं, इंट्राडे में देखो कुछ खास नहीं है। हाँ, अगर फ्लैट ओपन होकर इसको क्रॉस करता है तो हम लोग को बुलिश के लिए देखना है। हाँ, सरप्राइजिंग क्या होगा, बड़ा बिग गैप डाउन सरप्राइजिंग होगा, बड़ा गैप डाउन सरप्राइजिंग होगा। बड़ा गैप अप में हो सकता है पहले सेलिंग के लिए आए, क्योंकि बहुत अच्छा मिल जाएगा तो सेलिंग के लिए पहला आएगा। बहुत बड़ा गैप अप में सेलिंग के लिए आएगा, बहुत बड़ा गैप डाउन में थोड़ा सा सरप्राइजिंग होगा, हो सकता है थोड़ा सा एक पुल बैक देके देन फिर ये सेलिंग के लिए आए, क्योंकि ऑलरेडी देखो इतना बड़ा बाइंग के बाद अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है तो मार्केट का सेंटीमेंट कुछ ख़राब हो चुका है। तो हो सकता है मंडे के दिन थोड़ा सा लाइक ऐसा अगर बड़ा गैप डाउन गैप अप में थोड़ा सा हो सकता है, गैप अप में मैं तो पहले थोड़ा सा सेलिंग के लिए देखूंगा, देन गैप डाउन में मैं थोड़ा सा लाइक एक बार के लिए मैं सोचूंगा कि अब ऊपर ये वाला ट्रेड में नहीं लूँगा, लेकिन मैं थोड़ा सा प्राइस एक्शन के लिए trading होगा। अगर यहाँ पर कुछ रेंज बनाएगा फिर ब्रेक करता है देन मैं यहाँ पर ट्रेड करना ज़्यादा पसंद करूँगा, ठीक है। और फ्लैट ओपन होने से ये वाला हम लोग का रहेगा। और नीचे अगर देखो थोड़ा सा एक आप कर सकते हो ट्रेड ये वाला रेंज के लिए fifty two thousand fifty one thousand eight hundred, ये 200 पॉइंट का एक रेंज बना सकते हो। इसको तोड़ेगा तो एक डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का यहाँ पर भी मूव मिल सकता है, और इसको तोड़ेगा तो दो तीन सौ पॉइंट का यहाँ पर भी इंट्राडे में मूव मिल सकता है। तो ये वाला एक छोटा सा रेंज है फिफ्टी टू थाउजेंड और fifty one thousand eight hundred का रेंज है। इसको तोड़ेगा तो डेढ़ दो सौ पॉइंट का एक मूव आपके, आप इसके लिए प्लान कर सकते हो इंट्राडे में। और बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन मैं आपको बता चुका हूँ। और Monday के दिन कुछ पता नहीं trading हॉलीडे है ना क्या है, और शायद क्लियरिंग हॉलीडे है, तो हो सकता है उस दिन थोड़ा सा वॉल्यूम वॉल्यूम भी थोड़ा सा कम हो, तो हो सकता है थोड़ा सा साइड बेस भी रह जाए, तो ये थोड़ा सा चांसेस है। बहुत बड़ा गैप अप में मैं तो सेलिंग के लिए देखूंगा। क्यों देखूंगा? क्योंकि मुझे इतना बड़ा लाइक रैली के बाद एक थोड़ा सा सेलिंग आ सकता है, और हो सकता है इसको भी थोड़ा सा यहाँ तक आए, मतलब जितना हो सारा वो गिव अप कर दे, जो गेन मिलेगा गैप अप में वो शायद गिव अप कर दे, ऐसा भी हो सकता है, चांसेस है बहुत ज़्यादा। तो गैप अप में सेलिंग के लिए देखूंगा, गैप डाउन में भी सेलिंग के लिए देखूंगा, लेकिन वेट करूंगा, गैप डाउन में वेट करूंगा, थोड़ा सा पुल बैक जाने दूंगा, थोड़ा सा ट्राई करने दूंगा मार्केट को, देन यहाँ पर अगर कुछ मुझे मिलता है सेलिंग के लिए तो मैं सेलिंग करना पसंद करूंगा। ये नॉर्मल, मतलब मैं एकदम सिंपल और नॉर्मल बता रहा हूँ कैसा करना है आपको, ठीक है। अभी nifty देखते हैं, nifty पहले वीकली देख लेते हैं। nifty वीकली भी बुलिश लग रहा है, ये भी बुलिश है अच्छा खासा, और बहुत लाइक बहुत अच्छा मूव किया, ठीक है। अच्छा एक चीज़ बता दो आपको, आप bank nifty और nifty अगर दोनों कंपेयर करोगे ना, दोनों में डेविएशन ऑलमोस्ट सात परसेंट का डेविएशन है, सात परसेंट का डेविएशन है ऑलमोस्ट काइंड ऑफ, ठीक है। तो अगर मूव आना होगा ना ऊपर की तरफ तो bank nifty लीड करेगा, ये मैं अभी फिर से बता रहा हूँ। अगर अभी नेक्स्ट वीक भी मूव आना होगा ऊपर की तरफ, bank nifty लीड करेगा, और नीचे की तरफ भी bank nifty ही लीड करेगा, दोनों तरफ bank nifty लीड करेगा, ये बात याद रखना, ठीक है। ऊपर की तरफ भी bank nifty लीड करेगा, bank nifty थोड़ा सा अच्छा लीड करेगा, और नीचे की तरफ भी bank nifty लीड करेगा। नीचे की तरफ हो सकता है bank nifty इतना लीड ना करे, लेकिन ऊपर की तरफ तो लीड करना पक्का है। अगर ऊपर जाता है मार्केट तो ये पक्का है ऑलमोस्ट कि bank nifty लीड करेगा। वीकली में बुलिश दिख रहा है, डेली में भी बुलिश ही दिख रहा है, इतना कुछ खास कुछ है नहीं, ये कुछ खास कुछ आज तो कुछ खास रहा ही नहीं, तो लाइक डेली में भी थोड़ा सा बुलिश ही दिख रहा है। तो अभी थर्टी मिनट्स में देखते हैं हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स में लाइक वीकली के लिए मैं बता रहा हूँ। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर जो है इसके नीचे हम लोग एक बार के लिए ट्राई कर सकते हैं, लाइक ये वाला जो कैंडल है इसके नीचे टू हंड्रेड के नीचे, टू हंड्रेड के नीचे एक बार ट्राई कर सकते हैं, और इस जोन के नीचे, ठीक, इस जोन के नीचे, इसमें इस कैंडल के लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं है, इस कैंडल का ब्रेक करने के लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं है, इसके नीचे हम लोग एक बार ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पर 200 के नीचे या 180 के नीचे और यहाँ पर 25,080 के आसपास इसके नीचे हम लोग सेलिंग के लिए देखेंगे, और बाइंग के लिए ऊपर जस्ट लाइक 25,400 के आसपास 400, और ये वाला जो मतलब 200 पॉइंट का ये रेंज आप छोड़ दो। अगर आपको थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेड करना है तो ये रेंज आपको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, ये रेंज आपको छोड़ना पड़ेगा और आपको मतलब इसके नीचे ऊपर ही आपको ट्रेड करना है, ठीक है। ऊपर की तरफ मुझे इतना नहीं दिख रहा, मुझे दिख रहा हाईएस्ट जा सकता है सेवन फिफ्टी एट हंड्रेड तक खींच ताच के जा सकता है। उसके बाद वहाँ से एक अच्छा खासा फॉल मतलब पेंडिंग है, एक कुछ कोई भी फॉल नहीं आया था मार्केट में। देखो अभी अगर nifty भी आएगा, nifty भी ये सब जोन टेस्ट कर चुका है, ठीक है, इसमें रुकने वाला नहीं है। और सबसे लाइक इंटरेस्टिंग क्या है, आप अगर वीकली चार्ट में देखोगे ऐसा मतलब कैसा क्रेजी मूव किया आप लाइक यहाँ पर जो लो बनाया था, अगर इसको लो को छोड़ दो, मान लो ये एक लाइक जो भी था, लेकिन आप यहाँ से देखो कोई लाइक एकदम स्ट्रेट मूव किया, ऐसा मूव नहीं किया। अगर मार्केट इस तरह से मूव करता ना तो मैं ज़्यादा इंटरेस्ट होता। अभी अगर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास होता मार्केट में ज़्यादा इंटरेस्ट होता। मार्केट ने जो एकदम ऐसा वाला एंगल बनाया, ये वाला एंगल मुझे ज़्यादा पसंद नहीं होता। अब यहाँ से भी एंगल देखोगे आपको भी यही एंगल मिलेगा, और लाइक आप कहीं से भी एंगल देखो आपको यही वाला एंगल मिलेगा आपको, देखो हाँ ठीक है। तो ये एंगल में मार्केट मुझे थोड़ा सा सस्टेन करते हुए लाइक मुझे थोड़ा सा डाउट होता है कि इस एंगल में मार्केट ज़्यादा सस्टेन करेगा। हाँ हो सकता है और ये एंगल और बनाए, ऐसा हो सकता है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि अभी फॉल आए, लेकिन अभी हम लोग को प्रिपेयर रहना पड़ेगा, है ना। नया पोजीशंस ऐड करना, लाइक जो इन्वेस्टमेंट जो है उसमें मज़े लो वो ठीक है। अगर कोई यहाँ पर यहाँ से बाइंग किया वो ठीक है, कोई पहले से बाइंग करके रखा है वो ठीक है, कोई मान लो लाइक यहाँ से बाई करके रखा है, कोई यहाँ बाई किया फिर भी ठीक है, कोई यहाँ बाई किया फिर भी ठीक है, यहाँ बाई किया फिर भी ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर बाई करोगे तो थोड़ा सा आपको लाइक प्रॉब्लम हो सकता है, अगर आपका कलेजा कमज़ोर है तब तो प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो डेली में भी बुलिश दिख रहा है, थर्टी मिनट्स में हम लोग देखे थे क्या करना है हम लोग को, कि हम लोग को लाइक इसके नीचे एक बार देखना है सेलिंग के लिए, इस कैंडल के नीचे और इसके नीचे, इसके नीचे वेट करने की ज़रूरत नहीं है। जो हम लोग को जहाँ पर ब्रेकआउट मिला इसके ऊपर ऊपर यहाँ से हम लोग को देख सकते हैं और ऊपर फोर हंड्रेड के ऊपर हम लोग बाइंग के लिए देख सकते हैं। एकदम सिंपल है ये वाला। तो अभी लाइक इंट्राडे के लिए देखते क्या कर सकते हैं। इंट्राडे के लिए भी सिंपल ही है, इंट्राडे में ज़्यादा कुछ नहीं है। ये फोर हंड्रेड के ऊपर ही हम लोग को बाय करना है, इसके ऊपर बाय करना है और इसके नीचे हम लोग को थ्री हंड्रेड के नीचे एक बार सेल के लिए देखना है, ठीक है। थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड ये वाला रेंज पकड़ लो। गैप अप हुआ तो सेम बैंक, bank nifty की तरह एक बार थोड़ा सा लाइक अच्छा खासा थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, और गैप डाउन हुआ तो सरप्राइजिंग होगा, हो सकता है एक पुल बैक दे दे फिर ये नीचे गिरे। और जैसा मैंने कहा, मुझे देखो पर्सनली लाइक पर्सनली मैं मेरा स्टैंड Monday के लिए सेल ऑन राइज रहेगा, पर्सनली मैं बोल रहा हूँ मैं, मेरा रहेगा सेल ऑन राइज। आज मैंने आज भी बाय बाय the dip था, बाय the dip का मार्केट क्या होता है, लोग बोलेगा बाय the dip कहाँ हुआ है तो डिप ही आया। देखो मैं नॉर्मली ऑप्शन सेल करता हूँ इंट्राडे में, अगर मुझे कुछ खास, मैं ट्रेंडिंग में मैं ऑप्शन बाय करता हूँ और इंट्राडे में मैं नॉर्मली ऑप्शन सेल करता हूँ। अगर बाय the dip है तो पहले तो पहले तो मैं नाइन थर्टी को ही ऑप्शन सेल करता हूँ, नाइन थर्टी के आसपास ही मैं सेल करता हूँ, इससे पहले मैं सेल नहीं करता, नाइन ट्वेंटी वाला स्ट्रेटजी मैं नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पर देखा, देखो ये वाला कैंडल बना, अगर मैंने यहाँ पर मान लो आज तो sensex का जैसे एक्सपायरी था, मैं एक्सपायरी ट्रेड ही करता हूँ, तो मान लो मैंने थोड़ा लाइक मैं ओ टी में थोड़ा करता हूँ, मैंने यहाँ पर ऑप्शन सेल किया, ठीक है, तो ये तो मेरा ज़ीरो हो गया ना, तो मेरे लिए बाय the dip ही था ना।
तो मेरे लिए ट्रेंडिंग डाउन मूव नहीं था। बाय the dip मतलब क्या हो गया कि मैं आज पी सेल करूँगा और लाइक ऐसा नहीं है कि ट्रेंडिंग मूव है, ट्रेंडिंग मूव आ सकता है, Monday के दिन आ सकता है, चांसेस है। लेकिन मेरा जो मानना है कि अभी ये लाइक Monday के दिन आ सकता है, तो वो इसलिए मैं बोल रहा हूँ मैं सेल ऑन राइस के लिए देखूंगा। अगर देखो Monday के दिन हो सकता है ट्रेंडिंग मूव आ जाए, हो सकता है, लेकिन मैंने मान लो कॉल ऑप्शन सेल करके रखा, तब मुझे तो प्रॉफिट मिल जाएगा ना। अगर डाउन में सेल ऑन राइस के लिए बोल रहा हूँ तो मेरे लिए तो प्रॉफिट तो मिल जाएगा। और हाँ मान लो कि ये वाला मूव, ये वाला मूव मुझे पता, मुझे लग रहा था कि किसी तरफ आएगा, मुझे पता नहीं था कि डाउन साइड आएगा ना अप साइड आएगा। जैसे ब्रेक हुआ ये, मैं तुरंत ही मैंने बाई किया। यहाँ पर मैं हाँ थोड़ा सा लाइक मुझे लग रहा था ये मैंने कॉस्टली बाई कर लिया। जब देखा भाग ही रहा है तब मैं तो सोचा अरे ये तो गया। Then मैं फिर थोड़ा सा पाँच मिनट में चला गया था, पाँच मिनट में फिर थोड़ा सा मैं ऐड किया। ऐसा टाइप का आपको पता हो जाएगा, चल जाएगा वो क्या होने वाला है। तो मेरे लिए Monday के दिन सेल ऑन राइस टाइप का है, लेकिन लाइक लाइक हो सकता है कि इतना सेल नहीं आए, थोड़ा सा मार्केट थोड़ा सा शांत रहे, ऐसा मुझे लग रहा है। और जो है कि मुझे लग रहा है ये थोड़ा सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट के अंदर ही मार्केट थोड़ा सा मूव कर सकता है Monday के दिन, ऐसा हो सकता है, चांसेस है। तो हम लोग सिंपल रखेंगे थ्री हंड्रेड के नीचे सेल और लाइक फोर हंड्रेड के नीचे ऊपर बाय, और सौ सौ पॉइंट का टारगेट रखना है। फाइव हंड्रेड तक का एक राउंड फिगर में रखना, और नीचे भी टू हंड्रेड तक का आसपास के लिए टारगेट रख सकते हो। थ्री हंड्रेड के नीचे टू हंड्रेड के आसपास तक का टारगेट एक हो सकता है, और यहाँ पर फाइव हंड्रेड के लिए टारगेट एक हो सकता है। तो सिंपल है, गैप अप में वो करना है, गैप डाउन में भी सेम करना है, आपको जो बताया मैंने बैंक निफ्टी में वैसे ही करना है। मिड कैप निफ्टी का देख लेते हैं, Monday एक्सपायरी है। मिड कैप निफ्टी देखो ये भी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, ये इंटरेस्टिंग है मतलब ये ज़्यादा कुछ मुझे दिख नहीं रहा है। थ्री हंड्रेड टेन और लाइक ये वाला जो जोन है थ्री हंड्रेड टेन पकड़ लो, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी पकड़ लो, टेन फिफ्टीन ऐसा पकड़ लो, और ये वाला सिक्सटी सेवेंटी जो भी है थ्री हंड्रेड सेवेंटी सब रेंज जो है, ये वाला रेंज अब छोड़ दो। इसके नीचे ऊपर मुझे पचास साठ पॉइंट का एक मूव देख रहा है, ज़्यादा मूव मुझे नहीं लग रहा है, जैसे इस लेवल तक एक आ सकता है। हाँ, पचास साठ पॉइंट का मूव आ सकता है, ऊपर भी एक पचास साठ पॉइंट का एक मूव आ सकता है, ठीक है। गैप अप में जैसे बैंक निफ्टी निफ्टी में मुझे लग रहा है थोड़ा सा आएगा, और लाइक गैप डाउन में भी मुझे लग रहा है थोड़ा सा ये सेलिंग के लिए फिर से जाएगा, लाइक सेकेंड हाफ में फिर से जा सकता है सेलिंग के लिए, ऐसा मुझे लग रहा है। और अगर देखो ट्रेंडिंग होना है Monday के दिन तो डाउन साइड होगा, ठीक है, मैं ये बता रहा हूँ, अगर ट्रेंडिंग होना है Monday के दिन तो डाउन साइड होगा, अप साइड नहीं होगा। अपसाइड हो सकता है गैप अप के बाद थोड़ा सा फॉल करे, then उसी को जहाँ पर ओपन हुआ वहीं पर क्लोज हो जाए, ऐसा कुछ मूव हो सकता है। तो लाइक जैसे कि आज जैसा हुआ, लाइक गैप अप हुआ, then थोड़ा साइड वेज रह के आसपास, इसी के आसपास कहीं पर क्लोज हुआ, तो ऐसा मूव आ सकता है गैप अप होने से के बाद, या फिर लाइक फ्लैट ओपन होकर थोड़ा सा ऊपर जाके यहाँ पर साइड बोरिंग टाइप का मार्केट होगा अगर अपसाइड जाता है। डाउन साइड आता है तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो सकता है, थोड़ा सा लाइक ट्रेंडिंग हो सकता है, ठीक है। तो Monday के दिन थोड़ा सा लाइक हो सकता है ट्रेंडिंग हो, और मुझे जो लग रहा है कुछ पता नहीं Monday के दिन क्या है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर Monday के दिन कुछ ऐसा कुछ है तो थोड़ा सा वॉल्यूम थोड़ा सा कम होगा, तो मार्केट मूव थोड़ा सा कम कर सकता है। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।